नमस्कार दोस्तों, भारत के संविधान में किन देशों से क्या-क्या लिया गया है, आज हम इसी बारे में डिस्कस करेंगे और इसको एक trick के साथ सीखेंगे जिससे आपको याद करने में काफ़ी आसानी हो। जिससे तो इसमें हम बात करेंगे कि Great Britain, America, Germany, France, Canada, Ireland, Australia, दक्षिण अफ्रीका, रूस, तो इन देशों से भारत के संविधान में क्या-क्या लिया गया है उसके बारे में हम बात करेंगे। और यह यह trick वीडियो होगा, यानी कि हम इसमें trick के तरीके से जानने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करते हैं। तो हमारा पहला देश है ब्रिटेन। तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि सन 1600 से लेके 1947 तक भारत पे ब्रिटेन का शासन था। तो ब्रिटेन कहता है कि पूरे देश पे हमारा शासन था, इसलिए संसद के निर्माण की जो व्यवस्था होगी वो पूर्ण रूप से हम करेंगे, यानी कि अकेले हम उसको देखेंगे। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं कि संसद में जो संसदीय व्यवस्था है, विधि निर्माण जो है और एकल नागरिकता है, ये तीन चीज़ जो है ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। और अगर हम ब्रिटेन की बात कर लेते हैं तो ये पूरा है great britain, जिसमें कि अगर हम इंग्लैंड की बात करते हैं तो वो इंग्ले-, इंग्लैंड है, ये स्कॉटलैंड और ये नॉर्थ Ireland. इसमें भी अगर देखें तो हम Ireland के दो हिस्से हैं, एक है Ireland जिसको रिपब्लिक Ireland कहते हैं हम, और दूसरा ये वाला जो Ireland है वो great britain का हिस्सा है। और यहाँ पे जो ये है, ये है इंग्लिश, इंग्लिश चैनल जो कि फ्रांस और great britain को अलग करता है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अटलांटिक ओशन और यहाँ पे नॉर्थ सी। तो दूसरे कंट्री की बात करें तो अमेरिका, तो अमेरिका कहता है मेरे पास संयुक्त राष्ट्र संघ है, इसलिए मैं लोगों को न्याय व स्वतंत्रता देने का अधिकार हमारे पास है। अगर हम संयुक्त राष्ट्र संघ की बात करें तो आप जानते ही होंगे कि वो वाशिंगटन डीसी में उसका मुख्यालय है। तो यानी कि भारत में न्यायिक स्वतंत्रता का अधिकार और मौलिक अधिकार, ये दोनों अमेरिका के संविधान से लिया गया है। और अगर हम अमेरिका की बात करें तो आप ये देख सकते हैं ये अमेरिका है जिसमें टोटल 50 स्टेट हैं और एक यहाँ पे Canada के ऊपर नॉर्थ में अलास्का है जो कि रसिया से लिया गया था। और इसके अगर साउथ में बात करें तो ये है मैक्सिको और ऊपर बात करें तो ये है Canada. इस साइड अगर देखें तो ये है पैसिफिक ओशन और ये है अटलांटिक ओशन और ये गल्फ ऑफ मैक्सिको। और ये वाला जो है ये टोटल कैरेबियन कंट्री है। कैरेबियन कंट्री यानी कि जो एक वेस्ट इंडीज़ टीम खेलती है क्रिकेट में, तो वो सभी मिलके यहाँ पे हैं। इसके बाद अगर हम बात करें जर्मनी की, तो जर्मनी कहता है कि लोगों ने हमें विश्व युद्ध में हराया है, इसलिए हम पूरे विश्व में आपातकाल की घोषणा करते हैं। यानी कि भारत के संविधान में जो आपातकाल लिया गया है वह कहाँ से, जर्मनी से लिया गया है। जैसा कि आप जानते होंगे कि वर्ल्ड वॉर टू में जर्मनी, जापान और इटली की हार हुई थी और अमेरिका, ब्रिटेन जैसे कंट्री और रसिया की जीत हुई थी, तो उसी क्रम में है ये। और अगर हम जर्मनी की बात करें तो जर्मनी ये है, जर्मनी इसकी राजधानी जो है वो बर्लिन है और यहाँ की जो चांसलर हैं एंजेला मर्केल, आप जानते ही होंगे उनको। और अगर इसके कुछ आजू बाजू वाले कंट्रीज़ की बात करें तो ये है Poland, check Republic, Austria, Austria Hungary empire आपने हिस्ट्री में काफ़ी पढ़ा होगा। ये है स्विट्ज़रलैंड, फ्रांस, लग्जमबर्ग और बेल्जियम और ये दी नीदरलैंड्स। और यहाँ पे डेनमार्क है और ये देखिए नॉर्थ सी और यहाँ बाल्टिक सी। और इसके इस साइड वाले जो कंट्रीज़ हैं, यानी कि नॉर्थ में जो कंट्रीज़ हैं, उनको बाल्टिक कंट्री भी कहा जाता है। तो नेक्स्ट की बात करें अगर हम फ्रांस, तो फ्रांस कहता है मैं तो पहले से ही गणतंत्र हूँ, यानी कि आप पढ़े ही होंगे कि फ्रांस में रेवोल्यूशन हुआ था, वहाँ पे किस तरीके से चर्च के विरोध में एक रेवोल्यूशन हुआ था और वहाँ से गणतंत्र की स्थापना हुई थी। तो उसी क्रम में भारत में जो गणतंत्रात्मक व्यवस्था है, यहाँ पे एक्चुअली गणतंत्रात्मक ये दोनों एक साथ होना चाहिए था, तो ये फ्रांस से लिया गया है। अगर हम फ्रांस की बात करें तो ये है फ्रांस और यहाँ पे वे ऑफ विस्की और यहाँ पे मेडिटेरेनियन सी है। और इसके अगर हम पश्चिम में बात करें यानी कि वेस्ट में, तो ये है स्पेन और यहाँ पे इटली, स्विट्ज़रलैंड, जर्मनी, बेल्जियम और ये जो है ये है इंग्लिश सी यानी कि इंग्लिश चैनल जिसे यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस को अलग करता है। तो ये रहा फ्रांस। इसके बाद हम बात करेंगे Canada के बारे में। तो Canada बोलता है कि मैं बहुत बड़ा हूँ, अकेले हर जगह पर मैं शासन नहीं कर सकता हूँ, यानी कि हर राज्यों पे मैं अकेले एक जगह पे बैठ के शासन नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरा देश बहुत बड़ा है। तो राज्यों में शक्ति का जो विभाजन होगा, किस राज्य को कौन सी शक्ति दी जाएगी, उस उसकी व्यवस्था जो है वो Canada से ली गई है। Canada के बारे में अगर हम देखें तो ये है Canada. Canada के जस्ट ऊपर ये है यूएस, जिसके बारे में हमने अभी बात किया था, अलास्का। तो अलास्का वाला हिस्सा ये, और अलास्का के इस साइड अगर आप देखेंगे तो रसिया है और यहाँ पे ये है यूनाइटेड स्टेट यानी कि अमेरिका, और ये जो टोटल है ये है नॉर्थ अमेरिका महाद्वीप है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि पैसिफिक ओशन, और फिर इस साइड आप जानते ही हैं कि इससे पहले हम बात कर चुके हैं कि अटलांटिक ओशन है। इसके बाद अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया कहता है कि मैं बहुत ही अच्छा विश्व कप खेलता हूँ और मैं हमेशा सूची में प्रथम स्थान पर रहता हूँ। आप अगर क्रिकेट में आपका इंटरेस्ट होगा तो आप जानते ही होंगे कि ऑस्ट्रेलिया लगभग तीन से चार बार विश्व कप जीत भी चुका है। तो उसी प्रकार से वो बोलता है, यानी कि समवर्ती सूची के जो विषय हैं वो हमारे संविधान में ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि सूची में प्रथम स्थान पर हमेशा ऑस्ट्रेलिया रहता है, तो समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात करें तो ये ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया के अगर साउथ में देखें तो ये है इंडियन ओशन और यहाँ पे है पैसिफिक ओशन, और अगर ये देखें तो ये है तस्मानिया, और फिर यहाँ पे अगर आप देख रहे होंगे तो ये पपुआ न्यू गिनिया है।
इसके बाद अगर हम बात करें साउथ अफ्रीका से, साउथ अफ्रीका से क्या लिया गया है, तो आप क्रिकेट देखते होंगे तो आपको ये पता है कि साउथ अफ्रीका की टीम शुरुआत में तो बहुत अच्छा खेलती है, लेकिन अभी तक वो एक भी बार वर्ल्ड कप नहीं जीत पाई है। उसमें काफ़ी अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं, चाहे वो हर्षल गिब्स हों, चाहे ए बी डिविलियर्स हों, बहुत अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं उनके पास, लेकिन फिर भी वो आज तक वर्ल्ड कप नहीं जीत पाए। तो वो बोलते हैं कि मैं हमेशा अच्छा खेलता हूँ, परंतु सेमीफाइनल में जाके हार जाता हूँ, सेमीफाइनल में या फिर उससे पहले ही हार जाते हैं। तो हमें अपने खेल में कुछ संशोधन करना ही पड़ेगा। तो उसी प्रकार जो संविधान का संशोधन है वो लिया गया है साउथ अफ्रीका से। तो ये देख सकते हैं आप, साउथ अफ्रीका है टोटल। और साउथ अफ्रीका हिस्ट्री के point of view, modern history से एक काफ़ी लिंक है। यहाँ पे एक पड़ता है केप ऑफ गुड होप, जिसे जहाँ से वास्को डी गामा भारत के लिए आए और भारत के समुद्री मार्ग की खोज की, तो यहाँ पे है केप ऑफ गुड होप। और फिर उसके बाद ये आप देख रहे हैं कि इंडियन ओशन है, और एक यहाँ पे इसके साउथ अफ्रीका के अंदर ही एक देश है लेसोथो, और ये है स्वाजीलैंड। इसके बाद अगर हम बात करें रूस की, तो आप शुरू से पढ़ते आए होंगे कि रूस भारत का काफ़ी अच्छा घनिष्ठ मित्र रहा है और भारत की हमेशा उसने मदद की है, चाहे जब भी बात हो। तो रूस बोलता है भारत मेरा बहुत अच्छा दोस्त है और उसकी मदद करना मेरा मूल कर्तव्य है। यानी कि हम भी अपने दोस्तों की मदद करना हमारे लिए भी अपना एक कर्तव्य होता है कि अपने दोस्तों की हमेशा मदद करें। उसी प्रकार से रूस बोलता है कि भारत की मदद करना हमारा कर्तव्य है। तो मूल कर्तव्य जो है वो रूस से लिया गया है। और ये है रूस का नक्शा, जो कि आप जानते ही होंगे कि रूस दुनिया का सबसे बड़ा देश है और यह टोटल दो महाद्वीपों पे है, एक यूरोप और दूसरा एशिया। और अगर इसके हम किन किन देशों से इसकी सीमाएँ लगती हैं तो आप देख सकते हैं ये है नॉर्थ कोरिया। जी हाँ, नॉर्थ कोरिया से भी रूस की सीमा लगती है, जो कि व्लादिवोस्टॉक वाला एरिया है, तो वो रूस से सीमा लगती है। फिर उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे होंगे चीन, यहाँ पे देख रहे होंगे आप मंगोलिया, मंगोलिया के अलावा आप देख रहे हैं यहाँ पे कजाकिस्तान, फिर उसके बाद अजरबैजान, अजरबैजान के अलावा आप देख रहे हैं यहाँ पे जॉर्जिया, ये ये रहा जॉर्जिया यहाँ पे। फिर इसके अलावा अगर इस साइड हम देखें तो यूक्रेन है, यूक्रेन के अलावा बेल्जियम, यहाँ पे लतविया, फिर उसके बाद इस्टोनिया, फिनलैंड और नॉर्वे, ये देश हैं। तो ये सभी मिलके रूस से अपनी सीमा साझा करते हैं। और आप पढ़े भी होंगे कि 1991 में रशियन यानी कि यूएसएसआर का कोलैप्स हुआ था और वो ये वाले कंट्रीज़ थे टोटल। फिर इसके बाद अगर हम बात करें Ireland, तो अब Ireland शांति से सब बात सुन रहा था और उसको ये सब कुछ समझ में आ नहीं रहा है। तो Ireland बोलता है आप लोगों की ये जो नीति निर्देश है वो मेरे समझ में तो कम से कम नहीं ही आ रहा है, क्योंकि Ireland के बारे में आप जानती होंगे कि Ireland एक छोटा सा देश है, तो उसको इतना जल्दी समझ में नहीं आया। तो यह नीति निर्देशक तत्व जो है वो Ireland से लिए गए हैं। एक्चुअली इसका किसी भी प्रकार का लिंक किसी भी कंट्री से या फिर किसी अन्य चीज़ से नहीं है। यहाँ पे सिर्फ आपको समझाने के लिए एक trick का इस्तेमाल किया गया है। आप इसको रियलिटी से मत समझ लीजिएगा कि इसका कोई आपस में लिंक है, रिलेशन है, या फिर हाँ जैसे कि south africa या ऑस्ट्रेलिया का ये थोड़ा सा है, लेकिन बाकी ऐसा नहीं है कि इनका रियल में आपस में कोई लिंक है। तो अगर हम Ireland की बात करें तो ये है Ireland. Ireland के इस ये वाला हिस्सा अगर बात करें तो यह नॉर्थ Ireland, नॉर्दर्न Ireland जो कि great britain का हिस्सा है, और Ireland, इसको रिपब्लिक ऑफ Ireland भी बोलते हैं। और यहाँ के इसके ऊपर देखिए आप नॉर्थ अटलांटिक ओशन है और यहाँ पे सेंट जॉर्ज चैनल है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये वीडियो हमारा यहीं पे समाप्त होता है। Thanks for watching. और अगर आपको अच्छा लगे तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा चैनल को। तो।